ठीक है दोस्तों, कैसे हो आप सभी? कल हमने टाइप टू कंप्लीट कर लिया था, आज टाइप थ्री की बात करते हैं और लेक्चर है जी चार, लेक्चर फोर की बात है टाइप थ्री। अच्छे से समझते हैं, देखते हैं क्या है। हमारे चैनल का नाम है REASONING By AC sir के नाम से, वहां जाइएगा आपको हर एक क्लास आपको प्रोवाइड की जाएगी। देखते हैं एक बार, देखो जी लेक्चर फोर और टाइप थ्री कोडिंग डिकोडिंग की बात। उसने कहा है क्या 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 है जी, इफ ब्लू मीन्स पिंक, यानी जो ये नीला है ना, नीले को कहा गया है जी देखो पिंक यानी गुलाबी। पिंक मीन्स ग्रीन यानी green means yellow, yellow means red and red means क्या है व्हाइट। और then what is the colour of turmeric. Clear है भाई, क्लियर है। यानी आपसे पूछा हुआ है हल्दी का रंग क्या है, यानी हल्दी का रंग पूछ लिया आपसे। क्लियर। एक बार हम देखते हैं कॉन्सेप्ट। मैंने पिछली क्लास में भी दो बातें आपको बताई थी कि देखो दो बात है, सिंपल फंडा है। कैसे, एक बार देख लेते हैं, एक बार कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं क्या है। मैंने कहा कि सर जब भी कभी क्या आ जाए दोस्तों, जब भी कभी मीन्स आ जाए यानी मतलब, मतलब, मतलब एक तो मतलब आ सकता है और एक आ सकता है अर्थ, यानी का मतलब अर्थ, यानी जस्ट बिफोर ठीक पहले वाला आंसर होगा, ठीक पह, ठीक पहले वाला आंसर हम देंगे। और जी मींस और यानी मींस यानी मतलब और अर्थ को छोड़कर कुछ भी आ जाए दुनिया में हमें आंसर देना है भाई। कोल्ड आ जाए, ज्यादातर यही मिलता है, ज्यादातर यही मिलता है कोल्ड। कहने की बात यह, जब भी कभी कोल्ड आ जाए या कुछ भी आ जाए मींस को छोड़कर ठीक बाद वाला आंसर देते हैं, जस्ट आफ्टर ठीक बाद वाला आंसर देते हैं। समझते हैं क्या है, बताओ मुझे। यानी यदि नीले का अर्थ गुलाबी, गुलाबी का अर्थ हरा, हरे का सेम है। यानी हमें देखना है लास्ट में पूछा क्या है, हल्दी यानी टर्मेरिक। यानी कहने की बात यह है जो ये हल्दी है ना, हल्दी का रंग कैसा होता है, आप कहेंगे कि सर पीला होता है। कैसा होता है, पीला यानी येलो। क्लियर भाई, क्लियर है। अब मुझे बताओ क्या इसमें मींस है या कोल्ड है? आप कहेंगे कि सर मींस है, तो ठीक पहले वाला आंसर दोगे आप। कैसे, देखते हैं एक बार। पीला है, लास्ट से पता कर लिया आपने हल्दी का रंग। अब मुझे बताओ पूछा क्या है, हल्दी का रंग पीला। अब देखो जी इसमें क्या है, येलो, येलो मींस क्या, यानी ग्रीन मींस येलो, ठीक पहले वाला आंसर देंगे। इससे ठीक पहले वाला कौन है आंसर, ग्रीन, हाँ या ना, हाँ।
ग्रीन। क्या इस बात को समझ पाई? ये है हमारा आंसर। क्लियर भाई? क्लियर। बताओ ये बातें आपको समझ में आई या नहीं आई? जल्दी से फास्ट मुझे बताओ क्या आंसर है। ऑप्शन डी आंसर होगा। ऑप्शन कौन सा जी? डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, यानी मींस जब भी कभी आ जाएगा ठीक पहले वाला आंसर होगा, बस ये बात समझ लेना। If air is cold green, यानी यदि हवा को हरा, इसने कहा है ग्रीन इज कोल्ड ब्लू, यानी हरे को क्या कहा गया है? नीला। ब्लू इज कोल्ड स्काई, नीले को आसमान कहा गया है। फिर कहा है स्काई इज कोल्ड येलो, यानी आसमान को पीला कहा गया है। येलो इज कोल्ड वाटर, यानी पीले को पानी। फिर वाटर इज भाई water, water is called pink, यानी पानी को गुलाबी कहा गया है। Then what is the colour of clear sky, क्या होगा भाई? स्काई का रंग कैसा होता है? आप कहेंगे कि सर आसमान, यानी आसमान का रंग पूछा है। स्काई क्या है? आसमान। आसमान का रंग कैसा होता है? ब्लू, ब्लू यानी नीला। क्लियर भाई? क्लियर है। अब मुझे एक बात बताओ, इसने कहा है कोल्ड आया हुआ है, मींस आया नहीं, तो हम आंसर देंगे लास्ट वाला, यानी ठीक बाद वाला, यानी जस्ट आफ्टर, ठीक बाद वाला। बताओ मुझे, ब्लू को देखो जल्दी से, नीला कहा? ये रहा जी blue, blue, blue is called sky, ये रहा जी आंसर, ये मिल गया यहाँ पे स्काई। यानी कहने की बात है भाई क्लियर है, इस बात को समझ में आ गया, आंसर होगा स्काई। क्लियर है जी, क्लियर भाई, क्लियर। स्काई है किसी में? ऑप्शन सी में है। ए नहीं हो सकता, बी नहीं हो सकता, डी नहीं हो सकता, ऑप्शन सी हो सकता है। यानी नीला कहाँ है भाई? आसमान का रंग नीला, नीले को का, क्या कहा गया? ये रहा जी, ये रहा, यानी नीले को आसमान कहा गया है। क्लियर, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a, in a certain code language, देखो जी यहां पे देखते हैं भाई, in a certain code language, यानी किसी सांकेतिक या विशिष्ट कोड भाषा में pink is written as green, यानी नीले को क्या कहा गया है? नीले को कहा गया है जी ग्रीन, यानी हरा कहा गया है। फिर देखते हैं, यानी green is written as yellow, यानी हरे को क्या कहा गया है? हरे को पीला लिखा गया है। यानी yellow is written as red, यानी पीले को लाल कहा गया है। यानी red is written as white, यानी लाल को सफेद कहा गया है। And white is written as indigo, indigo यानी कहने की बात यह है दोस्तों, जो ये इंडिगो है ना, इंडिगो ये क्या है? आप क्या इस बात से पता लगा पाए? आप कहेंगे कि सर जो इंडिगो है ना, इंडिगो एक रंग का ही नाम है, यानी हम उसे नीला बोल सकते हैं। यानी जो बैंगना, यानी जो बैंगनी रंग होता है ना, बैंगनी रंग और नीला रंग होता है, इसके जो बीच में रंग होता है हल्का यानी आसमानी कलर, उसको बोलते हैं इंडिगो। यानी देन, देन यानी उसने कहा है सफेद को नीला कहा गया है, होगा यहाँ पे कहीं पे, हाँ या ना? देखते देख ये राजी इंडिगो यानी सफेद को नीला कहा गया है। Then in the same code language what is the colour of blood, यानी क्या है जी ब्लड, ब्लड कैसा होता है, रक्त का रंग कैसा होता है? आप कहेंगे सर रक्त का रंग जो होता है ना वो रेड होता है। कैसा होता है? रेड होता है। भाई लाल ही तो होता है। जब कभी किसी के जब खून निकलता है, रक्त निकलता है, तब कैसा कलर आता है? आप कहेंगे कि सर बिल्कुल सिंपल है कहानी, लाल आता है, हाँ है ना? हाँ। अब समझते हैं देखो कहानी को, कैसी है कहानी। यानी उसने कहा है रक्त का रंग कैसा है? लाल। यानी लाल को क्या लिखा गया है? लिखा जाता है भाई लाल को सफेद कहा गया है, लाल को सफेद कहा गया है। यानी कोल्ड की बात है, मींस है ही नहीं, अगर मींस होता तो आंसर पहले वाला होता। तो रेड, ऑप्शन ए भाई, red is written as white. Clear है भाई, मिल गया आंसर, ये रहा जी आपके सामने। क्या इस बात को समझ पाए? समझ पाए जी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब मुझे बताओ आपके सामने है, if black means pink, pink means blue, blue means white, white means yellow, yellow means red and red means brown, then what is the colour of clear sky. और आपको पता है स्काई यानी आसमान का रंग कैसा होता है, स्काई मीन्स होता है आसमान, आकाश यानी, और आकाश का रंग कैसा होता है दोस्तों? आप कहेंगे कि सर नीला, ब्लू होता है, ब्लू होता है, नीला होता है, हाँ या ना? हाँ। अब देखो जी इसमें कहा है काले का अर्थ, यानी मीन्स की बात हुई है, किसकी बात हुई है? मीन्स की बात हुई है। जब भी कभी मीन्स की बात हो तो ठीक पहले वाला आंसर देंगे, यानी जस्ट बिफोर, ठीक पहले वाला आंसर क्या होगा? आप कहेंगे सर क्लियर है। कैसे? देखो जल्दी से, नीला कहा गया है, यानी नीले का अर्थ सफेद, यहां पे देखो गुलाबी का अर्थ नीला, ये राजी नीले से जस्ट यानी जस्ट बिफोर ठीक पहले वाला आंसर क्या होगा? गुलाबी यानी पिंक होगा। ब्लू मीन्स ये राजी पिंक। क्लियर है? ठीक पहले वाला आंसर क्या था इसमें? इसमें जी मीन्स था, मतलब और अर्थ की बात थी, तो ठीक पहले वाला आंसर देंगे। आंसर क्या है? पिंक, हाँ है ना? पक्का है कच्चा भाई? पक्का। क्लियर है जी, समझ में आ गई कहानी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब बताओ मुझे फास्ट, आपके सामने है स्क्रीन पे, जल्दी से मुझे आंसर दो, क्या है आंसर? क्या पढ़ने की कोई आवश्यकता है क्वेश्चन को? बिल्कुल नहीं जी, बिल्कुल नहीं है, हाँ या ना? देखते हैं जी, if light is called morning, morning is called dark, यानी, यानी जो प्रकाश है, प्रकाश को सुबह कहा गया है, प्रकाश को सुबह कहा गया है और सुबह को क्या कहा गया है? अंधेरा, डार्क, यानी सुबह को अंधेरा कहा गया है। उसने कहा है darkness is called night, night is called sunshine and sunlight is called evening, then, then when do we sleep. Clear है भाई? क्लियर है। अब मुझे एक बात बता दो, बस देखते ही बता देंगे, स्लीप क्या है? स्लीप क्या है? सोते हैं, यानी सोन, यानी कब, यानी तो हम कब सोते हैं? स्लीप मीन्स सोना। कब सोते हैं? आप कहेंगे कि सर नाइट में सोते हैं, नाइट में सोते हैं रात को। क्लियर भाई? दिन में भी लेटते हैं, मुझे तो भयानक नींद आती है यार, नींद भी पूरी नहीं होती, ठीक। और दोपहर में मुझे जबरदस्त नींद आती है, जब मैं खाना खा लेता हूँ बहुत ज्यादा नींद आती है हकीकत में। और लेटना भी चाहिए भाई, एक से दो घंटे लेटना चाहिए, एक घंटा तो लेटना चाहिए दिन में पक्का। तो अंधेरे को रात कहा जाता है। अब मुझे बताओ नाइट रात, यानी रात कहा जाता है, रात को धूप, और धूप क्या है? सनशाइन, ऑप्शन ए होगा भाई। देखो ये राजी, रात को यानी ठीक बाद वाला आंसर देंगे, ये मिल गया जी आपको रात, रात को धूप कहा जाता है, इसका मतलब धूप कहा जाता है, हाँ या ना? क्लियर है भाई? क्लियर है। ये राजी night, night is called sunshine, clear है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब मुझे बताओ, आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल्दी से फास्ट बताओ इसका आंसर आप। एक से दो सेकंड भी नहीं लगेंगे जी, हम एक सेकंड में ही जवाब दे देंगे, हाँ या ना? If a wall, if a wall is called the window, the window is called the door, यानी यदि दीवार को खिड़की कहा जाता है, खिड़की को दरवाजा कहा जा, कहा जाता है। क्लियर भाई? क्लियर है। फिर the door is called the floor, floor the floor is called the roof and the roof is called the क्या है जी? वेंटिलेटर, वेंटिलेटर। यानी क्या पूछा है? What will a person stand on, यानी कहने की बात यह है तो एक व्यक्ति किस पर खड़ा होगा, किस पर खड़ा होगा जल्दी से बताओ। बताओ जी, दीवार पे खड़ा होगा? नहीं जी, वॉल पे तो खड़ा नहीं होगा।
फिर कहाँ पे खड़ा होगा? क्या खिड़की पे खड़ा होगा जी? जी बिल्कुल खिड़की पे भी खड़ा नहीं होगा, ना दरवाजे पे खड़ा होगा। हाँ या ना? हाँ। दरवाजे को फर्श, हो सकता है किस पे खड़ा हो? फर्श पे खड़ा हो। हाँ है ना? यानी फर्श को छत कहा गया है। ये रहा जी, फर्श को छत कहा गया है। लास्ट वाला आंसर देना है, कोल्ड की बात हुई है तो है ऑप्शन सी, ऑप्शन सी रूप। यानी कहने की बात यह है भाई, देखो ये रहा, मिल गया जी, हाँ है ना, मिल गया आंसर, ठीक, हाँ है ना, हाँ पक्का पक्का। क्या इस बात को समझ पाए भाई? फिर नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Next question, if the if the eye is called, जी बताइए, if the eye is called the hand, यदि आंख को क्या कहा गया है दोस्तों? आप कहेंगे यदि आंख को हाथ कहा जाता है, यानी इसमें मींस की बात नहीं हुई है, कोल्ड की बात हुई है। The hand is called the mouth, यानी हाथ को मुंह कहा जाता है या कहा जाएगा। The mouth is called the ear, यानी मुंह को क्या कहा गया है? कान कहा गया है। The ear is called the nose and the nose is called the tongue. Clear भाई? यानी कहने की बात यह है, कान को नाक कहा जाता है और नाक को जीभ कहा जाता है। समझ में आ गई कहानी? समझ में आ गई। यानी from which of the following will a person listen, हाँ या ना? हाँ। अब बताओ जी, व्यक्ति इनमें से किससे सुनेगा? बताओ किससे सुनेगा? आंख से सुनेगा? नहीं जी। मुंह से सुनेगा? बिल्कुल नहीं सुनेगा। हाथ से भी नहीं सुन सकता। किससे सुन सकता है? कान से। और कान को क्या कहा जाता है? ये राजी कान, कान को क्या कहा जाता है? कान को नाक कहा जाता है, नाक, हाँ है ना? हाँ, नोइस, नोज, ये राजी नोज, हाँ है ना? ऑप्शन डी करेक्ट होगा, हाँ है ना? हाँ। क्या इस बात को समझ पाए? जी समझ पाए हम, बहुत होशियार होनहार हैं हम, एक बात को समझ लेते हैं, हाँ या ना? हाँ। तो आज के लिए इतना ही, हम आपको बताएंगे नेक्स्ट क्लास में। और हमारे चैनल का नाम है REASONING By AC sir के नाम से, वहां पे जाइएगा और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। तो ठीक है दोस्तों, हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।